Hello friends, welcome back to Techno Lore. तो आज मैं आपके लिए लेके आई हूँ एक नई अपडेट। आईटीआई स्टूडेंट्स के लिए बहुत बड़ी खबर है कि अभी तक वो जिस चीज़ का वेट यहाँ पर कर रहे थे आपके Cti form का, वो अब आ चुके हैं। उसका नोटिफिकेशन कल यहाँ पर रिलीज़ कर दिया गया है उसकी ऑफिशियल वेबसाइट पर। तो जो लोग भी अभी तक इन चीज़ों को जानने के लिए इंतज़ार कर रहे थे, तो यहाँ पर फाइनली वीडियो मैंने बना दी है, आप इसको देख सकते हैं। वीडियो को विदाउट स्किप किए देखिएगा, क्योंकि यहाँ पर बहुत सी इंपॉर्टेंट चीज़ों के बारे में हम बात करेंगे। चाहे आपका कोई भी चीज़ हो, यहाँ पर मैं स्किप नहीं करने वाली हूँ, तो सो आप भी स्किप मत करिएगा। फटाफट से हम देख लेते हैं कि यहाँ पर आ, डिटेल आपको पता चल चुकी है कि हमारा जो फॉर्म है वो कल से रजिस्ट्रेशन स्टार्ट हो चुका है और इसकी लास्ट डेट कब है, ये सारी चीज़ें हम यहाँ देखेंगे। हमें अपने एग्ज़ाम की तैयारी किस तरह से करनी है यहाँ पर, ये सारी चीज़ें भी हम यहाँ पर आज डिस्कस कर लेंगे। तो बने रहिएगा मेरे साथ। और अभी तक आपने मेरे टेलीग्राम ग्रुप को नहीं ज्वाइन किया है तो उसको ज्वाइन कर लीजिए, फेसबुक ग्रुप को ज्वाइन कर लीजिए। इनफैक्ट फेसबुक पे एक अदर से मैंने ग्रुप बनाया हुआ है learn something knowledgeable for C S and COPA students, तो आप उसको भी ज्वाइन कर सकते हैं। वहाँ पर जितने भी कंप्यूटर से रिलेटेड टॉपिक्स हैं वहाँ पर एमसीक्यू हमारे डिस्कस होते हैं और बाकी मेरे वीडियो की जो भी नोटिफिकेशन है वो यहाँ पर डिस्कस हो जाती है। बाकी मैं आपको बता दूं कि आ, मैं यहाँ पर जितने भी सीएसए और कोपा के स्टूडेंट्स हैं उनसे कोर्स से रिलेटेड यहाँ पर टॉपिक्स डालती रहती हूँ। तो अभी तक अगर आप मेरे चैनल पर हैं नए और नहीं किया सब्सक्राइब तो उसको भी कर लीजिए ताकि आपको नोटिफिकेशन यहाँ पर मिल सके। तो फटाफट से हम स्टार्ट कर देते हैं अपनी वीडियो को। चलिए, हमारा प्रोस्पेक्टिव यहाँ पर आ चुका है CTI 2020 का, मीन्स कि यहाँ पर इस बार क्या क्या होने वाला है ये सारी चीज़ें यहाँ पर हैं, जैसा कि आपको स्क्रीन पर दिखी गया। तो हम बात कर लेते हैं यहाँ पर कि हमारा यहाँ पर क्या क्या इन्होंने इंफॉर्मेशन दी है। तो सबसे पहले जो है वो है एनुअल एग्जामिनेशन की, कि मीन्स जो भी हमारा सेमेस्टर है वो 2020 से 21 तक का है। बात करते हैं हम यहाँ पर रजिस्ट्रेशन स्टार्ट होने की, तो 15 से हमारा स्टार्ट हुआ था और जो इसकी लास्ट डेट है वो 27 को यहाँ पर लास्ट डेट है इसकी। हो सकता है एक्सटेंड भी की जा सकती, बट अभी आप इसको ही एक प्रॉपर मान के चलिए कि 27 जो है वो आपकी लास्ट डेट है। चलिए नेक्स्ट देख लेते हैं कि आपका जो एंट्रेंस एग्ज़ाम है वो आपका 19 से 20 जुलाई के बीच में कंडक्ट करा दिया जाएगा। मीन्स कुछ लोगों का 19 को और कुछ लोगों का यहाँ पर 20 को एग्ज़ाम हो सकता है। तो इसके लिए भी आपको प्रिपरेशंस करनी पड़ेगी ताकि जो भी कॉलेज है आपको यहाँ पर मिल सके गवर्नमेंट। तो पर्सनली कोपा स्टूडेंट्स के लिए मैं यहाँ पर सीरीज़ स्टार्ट करूँगी, तो जो भी कोपा से रिलेटेड स्टूडेंट हो वो मेरे चैनल को कर दें सब्सक्राइब और अपनी जो भी आप तैयारी कर रहे हैं CTI के लिए, वो वहाँ पर रहकर भी आप बहुत सारे क्वेश्चन से, क्योंकि आ, मैं आपको बताऊंगी कि किस तरह से तैयारी करनी है ताकि आप गुड मार्क्स स्कोर कर सकें, कहाँ से आपको पढ़ना और किस तरह से आपको यहाँ पर पढ़ना है। तो एलिजिबिलिटी की बात कर लें कि आपकी क्वालिफिकेशन यहाँ पर क्या होनी चाहिए, तो यहाँ पर दिया है कि CTS आपका क्या है कि यहाँ पर आपका कंप्लीट होना चाहिए, या फिर अगर आप अपियरिंग में हैं तो भी आप अप्लाई कर सकते हैं। और उसके बाद यहाँ पर अगर आपका CTS में अगर रिजल्ट में कुछ प्रॉब्लम होता है तो आपको क्या है कि वहाँ से हटा भी दिया जाएगा, मीन्स अलाउड वो लोग नहीं करेंगे। तो इस चीज़ का ध्यान रखिएगा। बाकी आप यहाँ पर अप्लाई कर सकते हैं अपने एडमिशन के लिए। तो फटाफट से जो लोग भी अप्लाई करना चाहते हैं या फिर जो भी लोग वेट कर रहे थे अभी तक इस न्यूज़ का, फटाफट से कर दीजिए अपना रजिस्ट्रेशन। रजिस्टर रजिस्ट्रेशन हमारा कैसे होगा, आ, उसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा कि हमारी जो वेबसाइट है ऑफिशियल निम्मी की, उसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। आप वहां से जाके क्लिक करके रजिस्ट्रेशन कर सकते हैं, वहां पर आपको मिल जाएगी। नहीं तो आप गूगल पे भी निम्मी ऑनलाइन सर्च करके भी वहाँ के ऑफिशियल वेबसाइट पर जा सकते हैं। चलिए हम बात कर लेते हैं यहाँ पर एज की। तो जो एज है हमारी, उसकी यहाँ पर कोई एज लिमिट अभी इन्होंने यहाँ पर डिसाइड नहीं की है कि मीन्स अपर एज की कोई यहाँ पर नहीं डिसाइड हुआ है। एंट्रेंस एग्जामिनेशन फ़ीस की बात करते हैं तो जनरल कैंडिडेट्स और बॉयज़ के लिए यहाँ पर फाइव हंड्रेड रुपीज़ है और women candidate and S C S T के लिए यहाँ पर थ्री हंड्रेड रुपीज़ है। ध्यान रखिएगा फाइव हंड्रेड एंड थ्री हंड्रेड। चलिए एग्ज़ाम पैटर्न की बात अगर हम करते हैं तो हमारा जो एग्ज़ाम पैटर्न है वो हमारा आएगा यहाँ पर seventy five percent question of objective type, means आपका जो भी आईटीआई लेवल का यहाँ पर सिलेबस है उससे आपके सेवेंटी फाइव परसेंट क्वेश्चन आएंगे और जो आपका जनरल नॉलेज है उससे आपके ट्वेंटी फाइव परसेंट क्वेश्चन यहाँ पर आने वाले हैं। तो अपनी जो भी तैयारी है उसको एकदम परफेक्ट कर लीजिए कि किस तरह से। वैसे मैं आपको एक टिप दूं तो आप जो भी पढ़ रहे हैं अभी तक अपने एग्ज़ाम के लिए भी तैयारी कर रहे हैं आईटीआई एग्ज़ाम के लिए, और अगर CTI के लिए भी एग्ज़ाम की तैयारी कर रहे हैं तो बेस्ट है आपके लिए आपका सिलेबस, क्योंकि मोस्ट ऑफ क्वेश्चंस वहीं से हमें पुट होते हैं। तो अगर आपका बेसिक क्लियर है और आपका सिलेबस कंप्लीट है तो मेरी मानिए कि आपका सिलेक्शन पक्का है कि आपका CTI में एडमिशन हो जाएगा, वो भी बेस्ट कॉलेज में। आ, हो सकता है आपका फर्स्ट, अगर आपके मार्क्स अच्छे होंगे तो आपका फर्स्ट मेरिट लिस्ट में ही हो जाए। तो अपना बेसिक आप एकदम क्लियर करके रखिए, क्योंकि 75 परसेंट क्वेश्चंस आपको यहाँ से मिलेंगे ही मिलेंगे। तो मेरी रिकमेंड है कि आप अपनी बुक से ही उसको सॉल्व करें, चीज़ों को पढ़ें कि क्या से क्या होंगी। तो ये सारी चीज़ें आप देखिए। बाकी मैं क्लासेस मैंने आपको बता दिया कि कोपा वाले स्टूडेंट्स के लिए यहाँ पर मैं MCQ series start करूँगी कि वो किस तरह से अपने एग्ज़ाम की तैयारी कर सकते हैं, या फिर यहाँ पर मैं क्वेश्चंस भी उन्हें दूंगी और हो सकता है तो लाइव टेस्ट भी लूँगी कि उनकी जो एग्ज़ाम की तैयारी है वो एकदम हो जाए परफेक्ट।
चलिए यहाँ पर सीट के लिए यहाँ पर आपका फ़ीस का भी इन्होंने स्ट्रक्चर पूरा दे दिया है, आप पढ़ सकते हैं कि क्या क्या आपकी फ़ीस यहाँ पर लगने वाली है। ये फुल आपका स्ट्रक्चर है, पीडीएफ आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी, आप वहाँ से भी इन सारी चीज़ों को डिटेल में पढ़ सकते हैं। चलिए बात कर लेते हैं यहाँ पर इंस्ट्रक्शंस कुछ दिए गए हैं कैंडिडेट के लिए। तो नॉर्मली पहले तो इन्होंने आपको लिंक दी है कि यहाँ से जाके आप अपना अपने रजिस्ट्रेशन यहाँ पर कर सकते हैं। देन इन्होंने हॉल टिकट के लिए बताया कि हमारा जो हॉल टिकट है वो थर्टीन जुलाई से एटीन जुलाई के बीच में आ जाएगा। और उसके बाद जो आ, इनकी जो लास्ट डेट है यहाँ पर वो ट्वेंटी सेवन यहाँ पर दिखा रहे हैं, यानी कि फिफ्टीन से स्टार्ट हुआ है, देन ट्वेंटी सेवन जून से आपका जो रजिस्ट्रेशन है वो यहाँ पर क्लोज हो जाएगा। और यहाँ पर अगर आपको कोई अपडेशन चाहिए तो आप रेगुलर वेबसाइट पर विजिट करते रहें, वहाँ पर बहुत सारी अपडेट्स आती रहती हैं आपके लिए, कोई ना कोई अपडेट्स आपको वहाँ पर मिलती ही रहेगी। तो अगर ट्रेड और एग्ज़ाम की बात करें यहाँ पर तो सिलेबस आपको मिल जाएगा कि क्या क्या सिलेबस में आना है। वैसे मैं रिकमेंड करूँगी कि आपका जो सिलेबस है आईटीआई का आप उससे ही प्रिपरेशन करें, हंड्रेड वन परसेंट आपका जो एग्ज़ाम है वो क्वालिफाई हो जाएगा और आपको अच्छा कॉलेज भी मिल जाएगा। चलिए आपके लिए यहाँ पर बहुत सारी चीज़ें, एंट्रेंस एग्जामिनेशन का सेंटर भी आप अपने अकॉर्डिंग यहाँ पर चूज़ कर सकते हैं। यहाँ पर कुछ भी यहाँ दे रखा है यहाँ पर, तो आप ये सारी चीज़ें देख लीजिए। अब हम इनका देख लेते हैं जो इन्होंने डेट शेड्यूल दिया है यहाँ पर, तो क्या है। देखिए फिफ्टीन से आपका स्टार्ट है, ट्वेंटी सेवन से एप्लीकेशन एंड हो जाएगा, एट थर्टीन से एटीन जुलाई के बीच में मॉक एग्जामिनेशन, मॉक एग्जाम भी आप दे सकते हैं वहाँ से। थर्टीन से एटीन जुलाई आपका हॉल टिकट आएगा, मीन्स आपका जो एडमिट कार्ड है वो आप डाउनलोड कर सकते हैं वेबसाइट पे। और थर्टीन से एटीन तक आप रेगुलर विजिट करते रहिएगा तो आपको वहाँ पर देखने को मिल जाएगा अपना हॉल टिकट। नाइनटीन से ट्वेंटी जुलाई के बीच में एग्ज़ाम हमारा कंडक्ट होगा, जो आपका कंप्यूटर बेस्ड होगा, मीन्स आपका ऑनलाइन एग्ज़ाम यहाँ पर होना है। और रिजल्ट भी जो आपका है वो एक अगस्त को यहाँ पर आ जाएगा, या फिर हो सकता है टाइमिंग भी लगे, लेकिन मैंने जैसा कि आपसे कहा कि आप रेगुलर विजिट करते रहिए तो साइट पर, तो आपको बहुत सारी इन्फॉर्मेशन वहाँ से मिल जाएगी। फाइव से टेन के बीच में आपकी काउंसलिंग की डेट्स यहाँ पर दी हुई है कि फाइव से ट्वेंटी फोर तक आपकी ये सारी क्या होंगी कि यहाँ पर काउंसलिंग होंगी। तो ये थी आपकी जितनी भी इंफॉर्मेशन थी वो मैंने दे दी बेसिक बेसिक। यहाँ पर आपके एग्ज़ाम सेंटेंस के बारे में दिया है कि कौन-कौन से यहाँ पर आप फिलअप कर सकते हैं, और भी बहुत सी इंफॉर्मेशंस हैं। तो याद रखिएगा कि आ, सबसे पहले तो आप रजिस्ट्रेशन कर लीजिए जिन लोगों को भी CTI करना है, क्योंकि CTI के थ्रू क्या है कि आपको बहुत सारी नॉलेज भी मिलेगी वहाँ पर और बहुत कुछ सीखने को भी मिलता है हमारा पीओटी पार्ट में। तो मेरी रिकमेंड है कि जो स्टूडेंट्स करना चाहते हैं वो कर सकते हैं। हालांकि अप्रेंटिस के भी फॉर्म आने लगे हैं तो आप उन्हें भी फिलअप कर सकते हैं, लेकिन जो सोच रहे हैं कि मैं CTI करूं तो डेफिनेटली आप कर सकते हैं, क्योंकि ये भी एक बेस्ट प्लेटफॉर्म होता है कुछ सीखने के लिए हमारा। तो ध्यान रखिएगा। और अगर आपको कुछ भी प्रॉब्लम हो तो मुझे कमेंट करिएगा, मैं करूँगी उसको सॉल्व। पर्सनली मैं बोलूँ कोपा और सीएसए स्टूडेंट्स के लिए तो मेरे चैनल को कर दीजिए सब्सक्राइब, क्योंकि आपके सिलेबस से लेके यहाँ पर टॉपिक्स रोज़ कोई ना कोई वीडियो यहाँ पर अपडेट होती रहती है। तो फटाफट से यहाँ पर इसको कर दीजिए सब्सक्राइब। वीडियो अच्छी लगी हो और इन्फॉर्मेटिव लगी हो तो लाइक कर दीजिएगा, फ्रेंड्स के साथ शेयर भी कर दीजिएगा। और जो लोग यहाँ पर पढ़ना चाहते हैं बेसिकली कोपा के स्टूडेंट्स, मैं, मैं उनकी ही प्रिपरेशन यहाँ पर करवाती हूँ, क्योंकि जो मेरा चैनल है वो बेसिकली कंप्यूटर्स के बैकग्राउंड के ऊपर ही है। तो वो लोग मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं और मुझे बताएं कमेंट में करके कि यहाँ पर मुझे सीरीज़ बनानी है उन लोगों के लिए या कुछ प्रिपरेशन वो करना चाहते हैं तो मुझे ज़रूर बताएं। चलिए तब तक के लिए बाय बाय। अगर मिलती है कोई नई अपडेट तो मैं शेयर करूँगी आपके साथ।